ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारी बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रो सादर जैसी कृष्ण हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत हैं मैं हूँ आपके साथ अचारी धर मिंदर शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं देनिक राशिफल ये राशिफले 8 जुलाई 2021 गुरुवार का दिन है आसार महा के कृ दक्षिन दिसा में होंगे इसलिए दक्षिन दिसा की यात्रा करना नुकसानदाई साबित होगा अगर किसी कारण दक्षिन दिसा की यात्रा करना बहुत जादा अवशक हो तो जीरा खा करके यात्रा प्रारंब कर सकते हैं राहुकाल जो की दो पहर एक बच करके 30 मिनिट से प्रारम बहो करके तीन बजे तक रहेगा इस दोरान किसी भी प्रकार का शुब मंगलिक या नया कारी आपको नहीं करना चाहिए हाला कि रहुकाल का निर्णे आप अपने क्षेत्र के पंचांग अथ्वा केलेंडर के नुसर कर सकते हैं क्योंकि रहुकाल कई स्थानों पर माना जाता है और कई स्थानों पर नहीं भी माना जाता है देनिक ग्रह गोचर के दि हम बात करें तो ग्रहो के राजा सूरी देव जो की मितुन राशी में वहीं चंद्रमा ब्रशब रासी में मंगल ग्रह करक राशी में विद्यमान रहेंगे अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी करिएगा तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेस रासी की आज का दिन अधिक तम समय आप अपने व्यक्तित्त को निखारने में व्यतीत करेंगे आत्म अवलोकन में व्यतीत होगा इसे आपको बहुत मानसिक शान्ती अनुभव होगी अर्थिक दर्ष्टी से दिन उपलब्धी कारक है धन लाब होगा रुका हुआ पैसा मिलेगा नए आमदानी के स्रोथ भी आपके बन सकते हैं उपाई के रूप में मसूर की डाल का दान किसे भी गरिब व्यक्ति को करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक एक होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं व्रशब रासी की अगर कहीं पूंजी निवेश या फिर नया काम करने का विचार कर रहे हैं तो आप योजना बद्ध तरीके से उसको संपन न करेंगे तो बहुत ही फाइदे नियाम हासिल होंगे और उपाई के रूप में भागवाण शंकर जी के मंदिर में सफेद रंग का फूल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका औरेंज होगा अब हम बात करते हैं मितुन राशी धर्म और अध्यात्म के प्रती विश्वास आपके अंदर शांती और सकारत्मक उर्जा का संचार करेगा जीवन के प्रतियक पहलू पर सकारत्मक दरश्टिकोन रखना आपको बहतरेन उपलब्दी हासिल करवाएगा नया वाहन नई भूमी नया काम या कोई भी ऐसा कार्य आपको मिलने वाला है जो बहुत दिनों से प्रतिक्षारत था याने जिसकी आप प्रतिक्षा कर रहे थे उपाई के रूप में घर से निकलते समय एक इलाईची खाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका अब हम बात करते हैं करकराशी की घर में परिवर्तन की योजना बनेगी या फिर घर बदलने का विचार भी आप कर सकते हैं सकरात्मक विचार उसे आप भरपूर रहेंगे अगर प्रापर्टी या किसी अन्यमुद्दे को लेकर रिष्टेदारों के बीच गलत फेमिया चल होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं सिंग रासी की पिछले कुछ समय चे चली आ रही और्थिक समस्याओं का निवारन होगा काफी समय से रुका हुआ पैसा भी आपको वापस मिल जाएगा घर का माहुल पन हो सकते हैं किसी कर्मचारी की लापरवाही के कारण आपको परिशानी पैदा हो सकती है इसलिए प्रत्य कारियों में साउधानी बरतना बहुत ज़्यादा आवश्यक होगा और उपाई के रूप में लाल रंग का फल यदि आप भोजन के बाद खाएंगे तो आपका दि भागिशाली अंक चार होगा भागिशाली रंग आपका जामूनी होगा अब हम बात करते हैं कन्या राशी की इस समय ग्रहों के इस्तिती बहतरीन उपलब्धियां आपको प्राप्त करने का योग बना रही है अब अपने अंदर अध्भूत उर्जा व आत्मेश्वास इसलिए लापरवाही न बरते सभी कारियों को गंभीरता पुर्वक आपको करना चाहिए उपाई के रूप में यदिया भगवान विश्नुजी के मंदिर में केला चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाल जनक इस्तितियां बनेगी घर में बच्चों की किलकारी संबदित कोई शुब सूचना या अच्छा समाचार मिलने वाला है संतान की उन्नती तथा प्रगती होगी नय वाहन नई जंबेडारी आपको मिलने वाली है प्रापर्टी में भी आपको फाइडा हो सकता है उपाई के रूप में मीठा दही शंकर भगवान के मंदिर में दान करना आपके लिए शुफल दाई सावित होगा आपका भागिशाली अंक साथ होगा भागिशाली रंग आपका आस्मानी होगा अब हम बात करते हैं वर्ष्चिक रासी की बहारी गतिविधियों तथा मित्रों के सा कुछ नकरत्मक प्रबत्ती के लोग आपको नुकसान पहुचाने का प्रयास कर सकते हैं आपको मन सम्मान को भी बचा करकर रखने की आउशत्ता होगी और किसी व्यक्ति से यदि आप सोदेवाजी करते हैं लेंदेन करते हैं तो उसके बारे में चान बीन करना बहुत होगा भागिशाली रंग आपका नीला होगा अब हम बात करते हैं धनुराशी की आज रोज मर्रा की दिंचरिया से हट कर कुछ रचनात्मक और रुची संबंधी कारियों में आपका समय वितित होगा किसी रिष्टिदार के साथ चलिया रही पुरानी समस्या का समाधान किस कि आप पीले रंग की कोई भी वस्तू का डान किसी भी गरीव या जर्वत्मन यक्ति को करेंगे तो आपका डेंड शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका आश्मानी होगा अब हम बात करते हैं मकर राशी की धार्मिक व वहाँ पर ज्यादा रहेगा आपको मनसिक वा शारीरी रूप से स्वस्त भी महसूस करेंगे कोई महत्वपूर्ण सूचना या समाचार मिलेगा जिसे मन आपका प्रसन रहेगा कोई समय से आपने जो लक्ष निर्धारित किया हुआ है आज उसे पूरे करने का उचित समय है अपने गुस्से पर आपको नियंत्रन रखना बहुत आवश्यक होगा और उपाई के रूप में घर से निकलते समय लौंग इलाईची खाना आपके लिए शुपलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते ही कुम्ब राशी की आज आपको महत्तुपूर्ण समाचार मिलने वाला है कोई महत्तुपूर्ण जिम्मेडारी भी आपको मिल सकती है धनलाप के साथ साथ नए घर की सुब सूचना भी आपको प्राप्त हो सकती है पदोन्नती के साथ साथ आपको कोई ऐस काम भी मिलेगा जिसका बहुत दिनों से आपको इंतिजार था अर्थी की सितियां बहतर हो जाएगी कलात्मक क्रियाप कलापों में आपकी रुची रहेगी अपने मन के मुटाबिक कारी करने से आपको सुकून और प्रसनता प्राप्त होगी दूसरों पर विश्वास करने की बजाए अपनी अंतरात्मा के नरणय को आपको प्रात्मिक्ता देना चाहिए आपको अबशी ही उचित मार्ग दरसन प्राप्त होगा किसी दोस्त या रिस्तिदार का सांथ आपके लिए बहुत ज़्यादा उपलब्धी कारक रहेगा और उपाई के रूप में भगवान ग बहुत अधिक रहेगी और उसी के बल बूते पर आप बहतरिन परिणाम भी हासिल करेंगे दो परबार इस्तिटियों में सुधार होगा धनलाब होगा परिवार में खुशियाओ का आगमन होगा शुब और मैंगली कारिकरम की योजना भी बनेगी और उपाई के रूप में घर के मंदिर में शहत चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक चार होगा भागिशाली रंग आपका नीला होगा तो मित्रो या बारा राशी का डेनिक राशी फल और उनको करने वाले उपाई तथा भागिशाली अंक और भागिशाली रंग हमने आपको बताए हैं हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिएगा लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश्क कर लीजिए आपको और आपके पूरे परिवार को साधर जैसी करश्कन साधर धन्यवाद